लड़की हो, महिला हो, जो भी है, किसी को भी ये दरिंदे छोड़ ही नहीं रहे, किसी भी फील्ड में नहीं छोड़ रहे हैं।
हम लोग तो अभी तो हैवान बन गए हैं, हैवानियत हमारे पर आ गई है कि हम लोग नहीं सोच।
बताइए, डर डर क्यों नहीं है? डर, इतना डर का माहौल है कि लोग घबराए हुए हैं, परेशान है कि कोई किसी
कि ये जो आज़ादी आज़ादी हम लोग कर रहे हैं, इतना जश्न मनाया गया है, क्या हम लोग सच्ची में आज़ाद हैं?
हमारी बहनों को, माता पिता को हम लोग एक देवी का दर्जा देते हैं, मगर जो देवी का दर्जा हमने आज देखा है ये बहुत ही घिनौना है। हमको लगता है कि जब तक ये हादसे नहीं रुकेंगे, जब तक हमारे माँ बहन, बेटी बहन को जितना जो सुरक्षा नहीं मिलेगी, आज़ादी नहीं मिलेगी।
हम महिलाएं आज़ादी मांगते हैं, लेकिन उल्टा इन अपराधी जो अपराध हैं करते हैं उनको आज़ादी मिल रहा है।
जैसे इन्होंने जिक्र करा राम रहीम और यहाँ पर आशाराम का कि देखिए उनको पैरोल पर छोड़ दिया जाता है और अभी कुछ ही दिन पहले, ज़्यादा समय देखिए इस घटना को नहीं हुआ, अभी तो उसमें सिर्फ एक आरोपी इस मामले में पकड़ा गया है, उसे कोई कड़ी सजा भी नहीं मिली, लेकिन जो एक बड़ी वारदात को इन लोगों ने अंजाम दिया था, राम रहीम की बात कर लें, आसाराम की बात कर लें, इन लोगों को पैरोल पर छोड़ दिया जाता है। कारण, कारण ये कि हरियाणा में इलेक्शन आ गए, सरकार की कितनी कमी इन मामलों में दिखाई देती है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक तरह से बैकफुट पर सपोर्ट किया जा रहा है।
तो देख ही रहे हैं आप सब कि किस तरीके से सरकार जो है, किस तरीके से सरकार जो इन मुजरिमों को खुलेआम आज़ादी, आज़ाद जो है हम महिलाओं को मिलनी चाहिए। हम महिलाएं आज़ादी मांगते हैं, लेकिन उल्टा इन अपराधी जो अपराध हैं करते हैं उनको आज़ादी मिल रहा है। तो कितनी अफसोस की बात है जो सरकार इस देश में वो कानून नहीं बना सकी। हमें बहुत उम्मीद था कि निर्भया कांड हुआ है उसके बाद कुछ भी ऐसा होगा नहीं, लेकिन उसका इतना लड़ने, इतना सब कुछ करने के बाद इंसाफ भी मिला, इतने मुश्किल से मिला, देखा है आप लोगों ने। अब उसके बाद ऐसे कांड होंगे और वो भी उस बेटी का हत्या होगा जो कि डॉक्टर बनने में कितना मेहनत लगता है, कितना माँ बाप को जद्दोजहद करना पड़ता है, फिर उसके बाद वो एक डॉक्टर बन पाता है। वो डॉक्टर जो हमारे जीवन को बचाते हैं, उसका जीवन इस तरीके से चला गया कि हम सब तमाशगीन बन के बैठे हुए हैं। अभी उसको न्याय दिलवाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। वो भी सरकार, बहुत अफसोस की बात है कि सरकार जो है तमाशा देख रही है, अपराधी खुले आम घूम रहा है। वो एक, एक अपराधी को, वो जो नशेड़ी है उसको गिरफ्तार करके अपना पीठ थपथपा रही है कि हमने अपना काम कर लिया। अब आप सोचिए कि उस, उसको इतनी चोटें हैं उसके जिस्म पे, वो एक केवल एक व्यक्ति तो नहीं कर सकता ना।
उसमें और भी लोग शामिल हैं। वो भी, वो बच्ची जो है अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, तो उसमें जाहिर सी बात है प्रशासन के लोग भी शामिल होंगे, प्लानिंग के साथ उनका मर्डर हुआ है, तभी तो ये जो है सारा प्लानिंग था। एक दिन में वो जेल भी चला गया, एक दिन में केस भी क्लोज हो गया, सब चीज़ हो गया, और लेकिन जो असली मुजरिम तक लोग ना पहुंच पाए। लेकिन लोग पब्लिक जो है जानती है कि ये मर्डर ऐसे नहीं हुआ, और जब तक असली मुजरिम ना आए, हमारी मांग आपके चैनल के माध्यम से हमारी मांग है कि जब तक असली अपराधी को सज़ा नहीं मिलेगा और जब तक इस देश में कानून नहीं बनेगा कि उन लोगों को या तो ऐसा कानून, ऐसा सज़ा दे, हाथ या पैर उसके अंग काट दे या तो उसका गला ही काट दे, ताकि दोबारा कोई ऐसा अपराध करने से पहले सौ बार सोचे। हमारी तो यही मांग है कि कुछ सख्त सख्त कानून बने, केवल फांसी नहीं, इतना आसानी मौत नहीं मिलना चाहिए।
जी बिल्कुल, सिर्फ देखिए बंगाल में नहीं, उत्तर प्रदेश में भी, भी हाल ही में तमाम ऐसे मामले निकलकर सामने आए। अ, समाजवादी पार्टी के एक नेता हैं मोमीद, उनको लेकर बड़ा बयान सामने आया कि उन्होंने एक नाबालिग बच्ची के साथ बलात्कार जैसी घिनौना इस वारदात को अंजाम दिया। लेकिन उत्तर प्रदेश में भी कहीं ना कहीं उस केस को थोड़ा सा दबाने की कोशिश करी जा रही है। तो इसमें पॉलिटिकल पार्टियों को आपको कितना हाथ आपको दिखाई देता है कि ऐसे मामलों में पॉलिटिकल पार्टियां कहीं ना कहीं समर्थन करती नजर आती हैं?
देखिए, पॉलिटिकल पार्टी ही असल में ज़्यादा जो है समर्थन करती हैं ऐसे अपराधों की। अपराधी जो हैं तभी अपराध जो है अपराध कर पाते हैं। अपराधी को अगर वो लोग अपना समर्थन ना दें तो किसी की हिम्मत ना हो कोई इस तरीके से कर सके। और रही बात कि आज देखिए वो हाल है हमारे देश का, चार साल की बच्ची हो, छः महीने की बच्ची हो, बारह साल की बच्ची हो, अस्सी साल की बुजुर्ग हो, वर्किंग वुमेन हो, लड़की हो, महिला हो, जो भी है, किसी को भी ये दरिंदे छोड़ ही नहीं रहे, किसी भी फील्ड में नहीं छोड़ रहे हैं। हर जगह देखिए, खेल खिलाड़ी खिलाड़ी वो थी, उनके साथ भी छेड़छाड़, क्या हुआ, कोई सजा ही नहीं मिला, क्योंकि वो एक नेता के रिश्तेदार होते हैं या नेता के मंत्री होते हैं, तो उनके वो रिश्तेदार हैं, तो आम महिलाएं सड़क पे आके चीख चीख के हक मांगती उनको उनका हक नहीं मिलता है। तो ये बहुत शर्मनाक है घटनाएं जो ये सरकार अपने अपराधी अपने रिश्तेदार को ये बचाते हैं और पब्लिक के पब्लिक के क्या कहते हैं जो आवाज़ उठाते उसी को लगता है कि हम तो हम अपराधी हैं, अपना हक मांगने वाले ही अपराधी कहला।
आप एक महिला हैं और कहीं ना कहीं जब रात में महिलाएं निकलती हैं तो एक मन में जो डर है वो उन्हें सताता है। जिस तरह की घटनाएं निकलकर सामने आती हैं, सरकार कोई कड़ा एक्शन इस मामले में ले नहीं रही।
सरकार को जल्दी से जल्दी एक्शन लेना चाहिए इस मामले में। और डर की बात कह रहे हैं ना, डर तो है, हिम्मत भी है, लेकिन हम जैसी लड़ जो आवाज़ उठाती हैं महिलाएं, कहीं ना कहीं डर तो है, लेकिन फिर भी हम बुराई के खिलाफ लड़ने का हिम्मत रखते हैं। लेकिन मैं बात करना चाहती हूँ कि अभी जो ये हुआ है, अभी ऐसी भी आपको पता होगा कि ऐसी भी लड़कियाँ हैं जिनके बाप माँ नहीं हैं, जो होम शेल्टर में रहती हैं, वो पढ़ती लिखती हैं, फिर उसके बाद अपना छोटा मोटा कोई जॉब या कुछ ऐसा करती हैं अपने आप को, अपनी लाइफ को बनाने के लिए, जीने के लिए वो लोग अपना स्ट्रगल करती हैं। अब अब महंगाई इतनी ज़्यादा है, लोगों का काम नहीं है, बेरोज़गार है, तो महिलाएं तो ब्यूटिशियन का कोर्स करके होम होम सर्विस के लिए जाती हैं, बहुत सारी ऐसी काम हैं जिनका जाती आती हैं। तो उनके अंदर इतना डर हो गया, उनके बाप माँ को, उनके हस्बैंड को जो शादीशुदा है, इतना डर हो गया कि नहीं भाई, ड्यूटी पे जब एक डॉक्टर का मर्डर हो सकता है, डॉक्टर के साथ ऐसा हो सकता है, तो तुम क्या हो, तुम्हारे साथ भी ये हो सकता है। तो बताइए बताइए डर डर क्यों नहीं है? डर, इतना डर का माहौल है कि लोग घबराए हुए हैं, परेशान है कि ए, कोई किसी को यकीन ही नहीं कि एक डॉक्टर जो ड्यूटी पर है, हॉस्पिटल के अंदर है, उसके साथ ऐसा हो सकता है। तो हम सब क्या हैं? कुछ नहीं है। इसीलिए हम चुप रहने वाले में से नहीं है। जब तक ये सरकार कानून नहीं बनाएगी और असली अपराधी को जेल के अंदर नहीं पहुंचाएगी, जब तक हम लड़ते रहेंगे। नुक्कड़, मोहल्ले, गली, हर जगह जहां होगा जन आंदोलन चलाएंगे और करते रहेंगे।
दिल्ली विश्वविद्यालय के तमाम जो संगठन है वो देखिए प्रोटेस्ट करते नजर आ रहे हैं और बड़ी मांग यहाँ पर सरकार से करते नजर आ रहे हैं। रेप जैसी वारदात यहाँ पर सिर्फ बंगाल में नहीं, उत्तर प्रदेश की बात कर लें, किसी भी राज्य की बात कर लें, सब जगह निकलकर सामने आती रहती हैं। अभी हाल ही में उत्तराखंड का भी ये केस निकलकर सामने आया जिसमें ऑन ड्यूटी महिला नर्स के साथ बलात्कार कर दिया जाता है और उसमें देखिए उस केस को छुपाया भी जाता है। जुलाई का वो केस होता है और आज वो केस निकलकर सामने आ रहा है। जब आरजीकर मेडिकल कॉलेज वाला केस थोड़ा सा इस केस ने एक तूल पकड़ लिया, उसके बाद ये केस निकलकर सामने आया। इसमें सरकार से क्या क्या मांग आप लोग आज करते नजर आ रहे हैं?
देखिए, अ, अभी हम लोग बहुत लंबे टाइम से, जब से इंसिडेंट हुआ है तब से हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अ, बंगाल में जिस तरीके से ये घटना हुई है उसके बाद से एक सवाल बहुत, अ, बहुत बढ़ चढ़ के हमारे सामने आ रही है कि ये जो आज़ादी आज़ादी हम लोग कर रहे हैं, इतना जश्न मनाया गया है, क्या हम लोग सच्ची में आज़ाद हैं या फिर आज़ादी सिर्फ उन दरिंदों के लिए है जो, अ, औरतों को बस ऑब्जेक्ट समझते हुए उनको रेप करके, मर्डर करके बस फेंक देते हैं। हमें ये समझना पड़ेगा कि जो महिलाएं हैं, हम लोग जो हैं, हम सिर्फ किसी की बहन, अ, किसी की दोस्त, किसी का, किसी की वाइफ, ये सिर्फ हम नहीं है, हम भी इंसान हैं and we are entitled to as much of freedom and rights and, uh, all other entitlements जैसा कि आप लोग यानी कि, uh, जो मेल्स हैं।
तो ये एक सवाल तो हमारे सामने आ ही रहा है, लेकिन उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि ये आजकल इतना ये सब हर रोज़ आप पेपर खोल के देख लीजिए, न्यूज़ चैनल्स खोल के देख लीजिए, ये एक एक न्यूज़ आता रहता है। एटलीस्ट एक न्यूज़ हमें हर रोज़ देखने के लिए मिलता है। क्यों हो रहा है? हम देख रहे हैं आज़ादी के दिन।
पश्चिम बंगाल के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुई घटना के बाद अब इस मामले ने तूल पकड़ लिया है। तमाम जो संगठन है यहाँ पर प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। डॉक्टर्स का अलग प्रदर्शन चल रहा है, क्योंकि अब यहाँ पर जो सुरक्षा की बात देखिए रखी जा रही है कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर सरकार की तरफ से कोई खास ध्यान नहीं रखा जा रहा है। सर, यहाँ पर क्या-क्या मांग सरकार से करी जा रही है, क्योंकि काफ़ी बड़ा मुद्दा देखिए ये हो चुका है, मामला हो चुका है, क्या-क्या मांग यहाँ पर सरकार से, केंद्र सरकार से कर रहे हैं?
ये मांग तो सरकार से ही हो रही है, क्योंकि सरकार जो जिनको हमने चुना है वो यदि वही हमारी देखभाल नहीं कर पा रही है तो हम हमारा फ़र्ज़ है कि हम उन्हीं से सवाल करें। आ, हमने सुना है कि जब अरे एक बार अरिस्टोटल ने कहा था कि हम लोग रैशनल एनिमल्स हैं। हम लोग लगता भूल गए कि रैशनैलिटी हम लोग भूल गए, हम लोग सिर्फ एनिमल बन गए हैं। एनिमल तो अपने ज़माने में तो जब एनिमल एनिमल आता है तो वो तो अपने ज़रूरत के अनुसार शिकार करता है। अगर अगर हम लोग तो अभी तो हैवान बन गए हैं, हैवानियत हमारे पर आ गई है कि हम लोग नहीं सोच रहे हैं कि क्या दूसरे पर बीत रही है। इंसान से हम लोग हैवान बनने बनने की यात्रा ये एकदम से नहीं शुरू हुई है। इसका जो रूट है, जो जड़ है, हमारे बचपन से ही होती है, क्योंकि हम लोग देखा कि जिसकी पूजा, जिसकी जिसको परवरिश अच्छी ना मिली हो वही लोग ऐसे करते हैं, जिनको सही समय में सुधारा नहीं गया है वो वही लोग करते हैं। इसका एक हादसा हम लोग अभी देखे हैं जो नौ अगस्त को हुआ है। ऐसी बहुत सी घटनाएं हम लोग देखते हैं कि हम लोग तो इधर हमारे बहनों को, माता पिता को हम लोग एक देवी का दर्जा देते हैं, मगर जो देवी का दर्जा हमने आज देखा है ये बहुत ही है घिनौना है। हमको लगता है कि जब तक ये हादसे नहीं रुकेंगे, जब तक हमारे माँ बहन, बेटी बहन को जितना जो सुरक्षा नहीं मिलेगी, आज़ादी नहीं मिलेगी, उनकी न्याय नहीं मिलेगा, मेरे हिसाब से ये सब बेकार की बातें हैं। सरकार को चुनना और सरकार का अपने मौन रखना, उनको आवाज़ देना कि हमारे जो बहनों को न्याय मिले, उनको सही समय पर उनकी सुरक्षा मिले। नहीं तो आज हम लोग इधर प्रोटेस्ट करेंगे, कल का ये बंद होगा, फिर दूसरा दूसरी घटना घटेगी। तो हमारी सरकार से मांग है कि वे नए कानून लेके आए ताकि जो ज़्यादातर ताकतवर है, पावर पे हैं, वही लोग बच जाते हैं। जो गरीब लोग हैं उनको गलती से फंसा के उनको सज़ा दी जाती है। हमारी मांग है कि आ, आ, जो सत्ता पर है उन पर ज़रूरी कार्रवाई करनी चाहिए, जो जो इस केसेस में आप फंसते हैं, जो इन केसों में आ, का, कार्य करने में जो अपना गुनाह किए हैं उनको सज़ा जरूर मिलनी चाहिए। सर।
जी बिल्कुल, यहाँ पर कड़ी सजा की मांग करी जा रही है और अब यही देखते हैं कि आखिरकार सरकार इस मामले में क्या करती नजर आएगी, क्योंकि जैसे कि आप सभी ने देखा तमाम संगठन प्रदर्शन कर रहे हैं, तमाम लोगों से बातचीत हुई है इस मामले में, सभी ने अपनी बात रखी, लेकिन सबने अपनी बात में सिर्फ ये बात रखी है जो आरोपी है उनको कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए।